नमस्कार दोस्तों, HRI news पर फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, एक बड़ी खबर, बिग ब्रेकिंग अपडेट निकल के आ रही है इस समय। भाजपा के प्रवक्ता संबित पात्रा व IT cell द्वारा निर्मित एक फेक लेटर राहुल गांधी के नाम से ट्विटर पर पोस्ट किया है। कांग्रेस ने उसके विरुद्ध एफआईआर दर्ज कराने का किया है फैसला। फर्जी टूलकिट प्रचारित कर रही है बीजेपी, नड्डा और पात्रा के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई जाएगी। जी हां दोस्तों, कांग्रेस के शोध विभाग के प्रमुख और राष्ट्रीय प्रवक्ता राजीव गौड़ा ने टूल किट से जुड़े भाजपा के दावे को लेकर पलटवार करते हुए केंद्र की सत्तारूढ़ पार्टी पर फर्जी टूल किट को प्रचारित करने का आरोप लगाया और कहा कि भाजपा के अध्यक्ष जेपी नड्डा तथा प्रवक्ता संबित पात्रा के खिलाफ जालसाजी की एफआईआर कराई जाएगी। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता राजीव गौड़ा ने ट्वीट भी किया कि भाजपा कोविड कुप्रबंधन पर फर्जी टूल किट का दुष्प्रचार कर रही है और इसे कांग्रेस के शोध विभाग से जोड़ रही है। हम जालसाजी को लेकर जेपी नड्डा और संबित पात्रा के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराएंगे। उन्होंने दावा किया कि हमारा देश कोविड की तबाही का सामना कर रहा है, ऐसे समय लोगों को राहत प्रदान करने के बजाय भाजपा बेशर्मी के साथ फर्जीवाड़ा कर रही है। इतना ही नहीं बल्कि यहाँ पर दुष्प्रचार तो बीजेपी के नेता ही कर रहे हैं। दोस्तों, आपको बताते चलें, भोपाल से भाजपा सांसद प्रज्ञा ठाकुर कहती हैं कि गोमूत्र पीने से कोरोना नहीं होगा। स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन कहते हैं कि डार्क चॉकलेट से दूर होगा कोविड का तनाव। कोरोना से लड़ने में भाभी जी का पापड़ है मददगार, ये कहना है केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल का। सोचिए सत्ता किनके हाथों में है, ऐसी सोच के कारण ही हमारे देश में कोरोना अनियंत्रित हुआ है। और एफआईआर भी कराई जाएगी बीजेपी के नेताओं के खिलाफ, ये कहना है कांग्रेस पार्टी का, क्योंकि बीजेपी लगातार दुष्प्रचार कर रही है कोविड महामारी को लेकर। इस समय के दोस्तों ये बड़ी खबर थी जो सामने निकल के आ रही थी, आप तक पहुंचाई है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।